आज हम बात करेंगे करक रासी फल दो हजार परचीज आने वाला यह है नया वर्स दो हजार परचीज करक रासी यानि कैंसर साइन वालों के लिए कैसा रहने वाला है आईए जानते हैं दोस्तों यह रासी फल आपके लिए बहुत ही खास है क्योंकि 2025 में जो मुख्य घटनाएं जो आपकी लाइब में चैंजस हो रहे हैं जो बदलाव हो रहे हैं यह जो घटनाएं होने वाली हैं उनके वारे में आपको हम पहले ही बता देंगे बताएंगे कि आपके सिक्षा की स्थिति कैसी रहेगी अगर आप बिद्यारती हैं तो आपके स्वास्त की स्थिति कैसी रहेगी आपके कोट कचेरी मुकत्मा वाजी की स्थिति क्या रहेगी करियर की स्थिति क्या रहेगी ब्यापार की स्थिति क्या रहेगी लब लाइफ म मेरिड लाइफ में क्या होगा और भी तमाम और भी तमाम बातें जो आपके लिए महत्पूर हैं आपकी धन के स्थिति और आपके परिवार के स्थिति बहुत कुछ आपको इस वीडियों में पता चलने वाला है दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दें हमारा यह रासी फल चंड रासी यानि मून साइन के अनुसार होता है उसी के अनुसार इस रासी फल को देखें वह सुनें अगर आपको चंड रासी पता नहीं है तब आप इसे नाम रासी के अनुसार भी देख वह सुन सकते हैं हाँ आपको किसी एस्टलोजर ने या मैंने बताया है कि आपके उपर लगने रासी ज्यादा प्रभावी है या चंद रासी ज्यादा प्रभावी है नाम रासी ज्यादा प्रभावी है तो आपको फिर उसके अनुसार देखना चाहिए लेकिन इन जर्णल चंद रासी के अनुसार ह कि चंद्रमा हमारा मन का कारक होता है और मन से ज्यादा हमसे कुछ भी नहीं जुड़ा हुआ है जतना ती ब्रह्मन होता है जितनी जल्दी समस्याएं मन को परिसान करती हैं जितनी जल्दी खुसियां मन को प्रभावित करती हैं उसनी जल्दी किसी चीज को नहीं इसलिए रासी जब प्रभावित होती है तो हमारे जीवन में सबसे जल्दी प्रभाव पढ़ता है ग्रहों का इसलिए हम आपको यही कहेंगी क्या आप चंद्रासी का नुसार ही देखें नहीं पता है तो नामरासी का नुसार जा सकते हैं करकर आशिवालों 2025 नॉर्मल वर्स नहीं है, कोई सामान्य वर्स नहीं है क्योंकि इस वर्स में सनी का परिवर्तन हो रहा है सनी धाई साल में सिर्फ एक बार परिवर्तन करते हैं रासी परिवर्तन इसलिए सनी देव 29 मार्च को रासी परिवर्तन करेंगे और मीन रासी में इनका गोचर हो जाएगा 19 मार्च 2025 से और ये एक अद्भुत परिवर्तन है इसलिए मैं कहता हूँ कि ये नॉर्मल वर्स नहीं है ये सामानने वर्स नहीं है दूसरा परिवर्तन राहु केतु का होगा जो डेड़ साल में एक बार परिवर्तन करते हैं और राहु केतु 20 माई 2025 को राहु कुंद में और केतु सिंग रासी में गोचर करेंगे और ये नॉर्मल नहीं है बहुत कुछ बिसेस बातें आपको हम बताने वाले उसके बाद में प्रहस्पती का परिवर्तन होगा प्रहस्पती देवबुरु प्रहस्पती जो आपकी लाइफ में अमरित प्रदान करते हैं आपको सहन सील बनाते हैं आपको विवेक सील बनाते हैं वो प्रहस्पती जो आपकी बुद्धी को बढ़ाते हैं और आपकी लाइफ में सकारात्मक उर्जा का संचार करते हैं, वह ब्रहस्पती भी परिवर्थन करेंगे, उनका परिवर्थन 14 मई 2025 को होगा मिथुन रासी में, यानि कि आपकी रासी से 12 भाव में गोचर करेंगे, बीच में मारगी वक्री का सिलसला भी इनका चलता ही, आपक और बताएंगे, लेकिन अभी हम रासी फल आपको बताते हैं, और ये जो चार ग्रह हैं, इनके बारे में आपको हमने इसलिए बताया क्योंकि इनी चार ग्रहों के मुख्य रूंप से आधार पर हम आपको बताते हैं, आपका रासी फल, तो आईए जानते हैं कि आपकी वर्स है इस वर्स में देखा जाए तो बहुत जादा पढ़ाई में मन लगेगा राहू जिस प्रकाल से बदलेंगे अपनी चाल उस हिसाब से तो दिखाई पढ़ रहा है कि अगर आपने पढ़ाई छोड़ भी दी थी तो आप फिर से continue करने वाले हैं किसी भी कारण से उसके स अगर आप प्राप्त करना चाते हैं या आप आगे बढ़ना चाते हैं और कोई अच्छा कोर्स करना चाते हैं या किसी प्रकाल से हाई-लेवल के study करना चाते हैं और उसमें आपको कोई प्राफ्त कर पाएंगे और आगे भी पढ़ पाएंगे अगर आपने इंटर करके छोड़ दिया था और आपको चाहिए था कि कोई अच्छा आप डिप्लोमा करें या किसी अच्छे प्रोफेशन में जाएं वो सपना भी आपका पूरा हो सकता है यानि कि हाई लेवल की सपना पूरा होगा उसके बाद में यहां पर विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा अच्छी चीज यह है कि मई से लेकर के दिसंबर तक का इतना प्यारा टाइम इतना अच्छा टाइम है कि आप सोच नहीं सकते हैं और उसमें अक्टूबर नवंबर तो और ही कहूंगा कि आपके लिए बैसे तो यह वर्ष पूरा अच्छा है लेकिन इस चीज का ध्यान रखिएगा कि जनवरी फरवरी में आप किसी भी विमारी को हलके में मत दीजिएगा उसके बाद मार्च के बाद तो सनीदेव देख लेंगे हर प्रकार की वीमारी खत्म कर दे आपको जनवरी फरवरी दो महीनों में थोड़ा सावधान रहना अगर कोई भी वीमारी कोई दिक्कत है तो उसका इलाज कराना है क्योंकि वीमारी अगर बढ़ जाती तो सनीदेव आगे उसे खतम कर देंगे लेकिन वीमारी बढ़ती है तो और थोड़ा साल का एक अच्छ या किड्नी इत्यादी की प्रॉब्लम या पिर किसी प्रकार से सारी अंद्रूनी प्रॉब्लम जो है ना रक्त संबंदित प्रॉब्लम ऐसी सारी प्रॉब्लम जो आपको परिसान कर रही थी ऐसी अगर कोई हेल्थ प्रॉब्लम थी आपको या पिर आपके मामा को आपके न जून से इस्तितियां बहुत अच्छी दिखाई पड़ती हैं, जिससे लव लाइफ काफी सुन्दर होगी, काफी जोबित होगी, लेकिन कुछ टाइम जो है वो खराब भी दिखाई पड़ते हैं, और उसमें अनुबन भी है, पार्टनर बहुत सक भी करेगा आप पर, बहुत ज़्यादा हो सकता है, वो ओवर थिंकिंग करे, और जून जुलाई में ऐसा हो सकता है, अधिक मात्रा में इस्तिति बन रही है, क इसे इस रूप से महीने के, ये साल के सुरुवात के चारबात महीने सावधानी भरतनी है, बाकि उसके बाद में फिर भी स्तितिया थोड़ी-थोड़ी बहतर होती चली जाएगी, लव लाइफ में एक चीज और दिखाई पड़ रही है, कि आपके लिए हो सकता है, अप्ट इत्यादी आपको किसी को नहीं देना है, पैसा देने से बचना चाहिए और विसेश रूप से आपको बचना चाहिए, तो मैं कहूंगा सितंबर अक्टूबर के महीने में विसेश रूप से बचना चाहिए, किसी को पैसा नहीं देना चाहिए, नहीं तो आपको वो पैसा अ ये भी है कि आपकी गुप्त सत्रू नश्ट हो जाएंगे आपकी गुप्त चिंताई नश्ट हो जाएंगी और आपकी बहुत बड़ी इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली हैं इस साल में खास करके ये जो बड़ी इच्छाएं पूरी होंगी वो अक्टूबर नवंबर में विशेष रूप से इस्तिती बन रही है उसके बाद में इस्तिती ये दिखाई पड़ती है कि अक्टूबर नवंबर में कोई मकान पर्चेस कर सकते हैं बाहन खरीश सकते हैं मकान बनाने का सपना है मकान बनाने का सपना पूरा हो सकता है इस साल उसके बाद में इस्तिती ये भी दिखाई पड़ती है कि आपके लिए कोट कचेरी से सम्मंदित अगर कारिरत है तो वहाँ पर भी धनलाब बहुत होगा और कोट कचेरी में आप मुकर्द में जीतेंगे बहुत बिजय ब्राफ्ट करेंगे अगर आप बकील हैं जज हैं वहाँ पर लाब मिलेगा और अगर कोई कोट कचेरी में केस चल रहा है लेकिन ये problem जो है third party की बज़े से या फिर ये समझ लीजे कि आपकी family की बज़े से हो सकती है केतु की बज़े से family interfere ज़्यादा अगर बढ़ जाता है तो हो सकता ही problem बहुत ज़्यादा बढ़ जाए जलती नहीं दोराना है इस चीज़ का विसेज ध्यान रखिएगा तो कि राहू जब अश्टम में होते हैं तो पास्ट की गेम बहुत ज्यादा प्ले होती है तो वो उस चीज़ से बचना है आपको अम बात कर लेते हैं के आपके और स्थितियां क्या रहने वाली ने के आपके विवास के योग अक्टूबर-9 रहामबर में वनें के और विसेज रूप से ऐथरा अक्टूबर से अगर कोई यह सब देगा ऎप सारी चीजe जूलाई उसके बाद में स्थिति यह है कि इंटरटन्मेंट के फिल्ड में और मरवनजन की दुनिया में थोड़ी स्थितियां उतार चड़ाब की हो सकती हैं लेकिन मॉडलिंग के फील्ड में मुझे लगता है बहुत ज्यादा लाब होगा ब्यूटिशियन हैं या मेकप आटिस्ट हैं तो ऐसे में आपके लिए स्थिति बहुत ज्यादा अच्छी वर्दही हैं उसके साथ साथ सेयर मार्केट में विशेश रूप से धनलाब होगा बर्स 2025 में आपको कई नए ओफर मिलेंगे कई नए प्रोजेक्ट मिलेंगे सरकारी बहुत सारे काम से आपको लाब होगा सरकारी टेंडर भी आपको मिल सकते हैं उसके साथ साथ विदेश यात्रा अधिक होने वाली हैं और लेकन या अभिने से जुड़ा हुआ काम आपका बहुत अच्छा चलेगा अगर आप म्यूजिक डारेक्टर हैं तो विशेश रूप से आपके लिए धनलाग की और काम मिलने की संभावना बहुत अधिक मात्रा में हैं दोहजार पत्चीस में आप एक दिन भी खाली नहीं रहेंगे इस प्रकार के स्तिती बन रही है विशेश रूप से म्यूजिक से संबंदित दोहजार पत्चीस एक दम ये समझ लीजए कि आपके लिए हर सपने पूरे करने बाला रहेगा अगर आप music industry से काम करते हैं music इत्यादी से सम्मंदित काम करते हैं तो वहाँ पर आपको बिसेश रूप से लाग होने वाला है उसके बाद में यहाँ पर promotion सरकारी जोग में promotion हो सकता है अगर आप पुलिस विभाग इत्यादी में हैं तो वहाँ पर promotion के अधिक संभावना दिखाई पड़ती है अचानक से यात्राएं बहुत बार होंगी और लंबी यात्राएं होंगी ज़्यादतर उसके बाद में इस्तिती सनीदेव लगातार आपके promotion की बनाई रखेंगे private sector में IT से सम्मंदित job, IT से सम्मंदित या इंजीनियर इत्यादी जो भी है software engineer इत्यादी है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा लाग की स्तिती दिखाई पड़ती है अगर hardware का ब्यापार है तो बहुत अच्छा चलने वाला है उसके साथ साथ अगर किसी भी प्रकार से आप furniture इत्यादी है, manufacture इत्यादी करते हैं furniture से सम्मंदित product का तो वहाँ पर भी स्तिती दनलाग की बहुत जवरदस्त बन रही है आप अगर सराव का ब्यापार करते हैं, अगर आप chemical का ब्यापार करते हैं और विसेश रूप से आप किसी भी luxury item बनाते हैं, कोई भी luxury product बनाते हैं विसेश रूप से leather का बना हुआ हो, तो ऐसा कोई item बहुत ज़्याद आपके लिए अच्छा लाव की योग बना रहा है बहुत अच्छी स्तिती है, उसके साथ-साथ राजनितिक लाव आपको बहुत ज़्यादा मिलने वाला है विसेश रूप से लाव की प्राप्ति होगी, जितनी भी company हैं, नसे का ब्यापार जो करती है, चाहे वो गुट का तमाखू से लेकर सिक्रिट तक उनका ब्यापार पैसे भी बड़ा चड़ा रहता है लेकिन 2025 में उनका गापार और ज़्यादा अच्छा रहेगा और अगर आप कोई company है तो आप निश्चत रूप से बहुत धनलाब प्राप्त करने वाले हैं अब यहाँ पर last में मैं आपको यही कहूंगा कि धनके दृष्टी कौन से ये वर्ष आपके लिए सबसे अच्छा है अगर highlight में देना चाहूं तो इस वर्ष में सबसे ज़्यादा दो अच्छी चीज आपके साथ में होंगी एक पैसा बहुत कमाएंगे और दूसरा बहुत ज़्यादा नए लोग आपके life में जुणने वाले हैं यह दो चीजें आपके साथ में बहुत होंगी और वही नए लोगों से आपको बहुत धनलाब होने वाला है अगर आप किसी ऐसे profession में है जहां आपको client पैसा देते हैं client तो हर किसी को पैसा देते हैं लेकिन आपके पास नए customer आएं और वो आपके साथ में consult करें आपसे बात करें या आपका कोई product purchase करें बहुत सारी अलग-अलग service आप पी लें या फिर online क्योंकि राहू अश्टम में online और सनी नवम में online जितने भी platform है चाहे वो किसी प्रकार की service देते हैं या फिर कोई भी किसी प्रकार की भी purchase करवाते हैं या online e-commerce website इत्यादी जितनी भी हैं उनको सबसे ज़्यादा धनलाव होने वाला है और online जो भी लोग काम करते हैं social media influencer इत्यारी उन सब को करकरासी वालों को माला माल करने वाला होगा यह है 2020